हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं ITI कंप्यूटर की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अर्थात जिसको आप बोलते हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, और वहां से हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि ज़्यादातर आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस तरह की डेली आपको वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, आज का क्वेश्चन हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। सभी लोग इसका आंसर देते भी चलेगा, क्योंकि आंसर देते चलेंगे तो और भी अच्छा रहेगा, यदि आपको आता रहेगा तो और भी अच्छा है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन का सभी लोग आंसर दीजिए। पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के किस भाग को नर्वस सेंटर कहा जाता है? सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर या कंट्रोल यूनिट या प्रोग्राम्स। सभी लोग इसका आंसर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, कंट्रोल यूनिट को कंप्यूटर का नर्वस सेंटर कहा जाता है। अब रीजन क्या है, क्यों इसको कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों ये जो होता है निर्देश वक्र के पथ अर्थात ट्रैक को सुरक्षित रखता है, और साथ ही साथ ये जो सीपीयू होता है इसका, ये सीपीयू के जो इसमें उपयुक्त होते हैं, जैसे कि माइक्रो ऑपरेटर्स जो होते हैं, उसको ये क्या करता है, संपन्न करने के लिए ये कंट्रोल सिग्नल्स इसमें उपयुक्त होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल correct answer, control unit. C option यहाँ पर हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर दो पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कंप्यूटर का मस्तिष्क कौन सा है? देखिए दोस्तों, सभी को मालूम है कि कंप्यूटर का मस्तिष्क हम सीपीयू को बोलते हैं, ठीक है। इस सीपीयू को ही बोला जाता है कंप्यूटर का मस्तिष्क। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है इसका पूरा नाम, इसको भी ध्यान रखिएगा। आप देखिए दोस्तों, कंप्यूटर के भौतिक भागों को हार्डवेयर कहते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। और प्रोसेसर या सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट भी इसको कहा जाता है सीपीयू को। और जो सीपीयू होता है ये एक हार्डवेयर है जिसे कंप्यूटर का क्या कहा जाता है, मस्तिष्क कहा जाता है। तो इस तरह भी आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? प्लेटर, प्लोटर या स्पीकर या प्रिंटर या स्कैनर। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए। मात्र आपको पाँच सेकंड का मौका ही दिया जाएगा, इससे ज़्यादा आपको समय नहीं दिया जाएगा, क्योंकि बाद में जो लोग देखेंगे ऑफलाइन वीडियोज उन लोगों के लिए बड़ी दिक्कत होगी, अर्थात बोरिंग महसूस होगी। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आपका स्कैनर होता है ये आपका इनपुट डिवाइस होता है। जो स्कैनर होता है भाई, ये आपका जो स्कैनर होता है उसके अंदर मान लीजिए कोई बाहरी चीज़ हम उसमें स्कैन करते हैं, जो आउटपुट के द्वारा उसमें इनपुट देते हैं, तो ये हमारा प्रोसेस होता है। लेकिन दोस्तों जो प्लेटर होता है, जिसको हम प्लोटर वो भी बोलते हैं, प्लोटर होता है, स्पीकर होता है और जो प्रिंटर होता है ये आपका आउटपुट डिवाइस होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, क्वेश्चन नंबर चार पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से इनपुट डिवाइस कौन सा है? मॉनिटर या प्रिंटर या फ्लॉपी डिस्क या जॉय डिस्क। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। देखिए दोस्तों, जो जया डिस्क होता है ये एक इनपुट डिवाइस होता है और यह वास्तव में एक पॉइंटिंग डिवाइस भी है जो कि ट्रैक बॉल की तरह ही कार्य करता है और ये जो होता है बॉल के साथ एक छड़ी लगा दी जाती है इसके साथ, और ताकि बॉल को आसानी से घुमाया जा सके। और इसका जो उपयोग होता है वीडियो गेम, सिमुलेटर परीक्षण आदि में ज़्यादातर इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर जो यहाँ पर डी दिया गया है, ये डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कंप्यूटर के लिए कौन सा डिवाइस एक इनपुट डिवाइस नहीं है? कीबोर्ड या माउस या स्कैनर या monitor. Very very important question है दोस्तों। देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। कह रहा है कंप्यूटर के लिए कौन सा डिवाइस एक इनपुट डिवाइस नहीं है। इनपुट डिवाइस नहीं है मतलब ये निगेटिव टाइप आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इसमें जो आपका मॉनिटर दिया गया है ये आपका इनपुट डिवाइस नहीं है। क्यों? क्योंकि मॉनिटर एक इनपुट डिवाइस नहीं है। इसका रीजन ये है क्योंकि आउटपुट डिवाइस एक विद्युत यांत्रिक युक्ति होता है जो कि कंप्यूटर से बाइनरी डाटा लेकर उसे उपयोगकर्ता के लिए उपयुक्त डाटा में बदल देता है। लेकिन यहाँ पर मॉनिटर जो है ऐसा कुछ नहीं करता है, इसलिए यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर। ये जो इनपुट डिवाइस नहीं है वो आपका ऑप्शन नंबर डी नहीं है। बाकी आपका जो कीबोर्ड हुआ, माउस हुआ और स्कैनर हुआ, ये आपका इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आता है। क्लियर होगा दोस्तों, आप इसको ध्यान रखिएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण स्टोरेज डिवाइस नहीं है? हार्ड डिस्क या सीडी रोम या फ्लैश ड्राइव या मॉडेम। चलिए एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सभी लोग इसका आंसर दें। तो देखिए दोस्तों, मॉडम एक स्टोरेज डिवाइस नहीं है, इसको ध्यान से सुनिए। जो मॉडम होता है ये एक मॉड्यूलर जो मॉड्यूलेटर होता है, ये डी मॉड्यूलेटर का संक्षिप्त रूप होता है और ये एक ऐसी युक्ति होती है जो कि किसी आंकिक अर्थात डिजिटल हम कह सकते हैं कि सूचना को मॉड्यूलेट करके एलॉन्ग के रूप में ये क्या करती है, सेंड करती है, मतलब कि भेजती है, जो कि एलॉन्ग प्रारूप में इसे हम सिग्नल मिलता है तो इसे हम क्या कहते हैं, डीमॉड्यूलेट करके डिजिटल रूप से क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर जो डी दिया गया है, ये डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सात पे। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कंप्यूटर का कौन सा भंडारण उपकरण अर्थात स्टोरेज डिवाइस अब अप्रचलित हुआ है? फ्लॉपी या सीडी रोम या पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो आपका यहाँ पर अप्रचलित हुआ है, मतलब कि अब इसका यहाँ पर प्रचलित नहीं है इस समय, तो ये आपका फ्लॉपी हुआ है। ठीक है, देखिए जो जो फ्लॉपी डिस्क होता है ये एक पतला होता है और लचीला, मान लीजिए इसका जो होता है लंबाई यहाँ पर बात किया जाए तो इसका तीन दशमलव पाँच होता है, तीन दशमलव पाँच इंच का इसका व्यास होता है, इसको ध्यान रखिएगा। और चुंबकीय जो संग्रहण माध्यम इसका होता है और नए मेमोरी जो इस समय आ गई है डिवाइस के आविष्कार से, ये जो होती है बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है और वर्तमान में ये घटकर अप्रचलित हो जाएगा हो जाएगा और यहाँ पर एक नई यहाँ पर तकनीकी का यहाँ पर आविष्कार होगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, जो कि यहाँ पर जो अप्रचलित है क्वेश्चन के माध्यम से हमारा ऑप्शन नंबर ए ही बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे। कह रहा है क्वेश्चन, कंप्यूटर के माउस का आविष्कार किसने किया था? जॉन बेकर्स या चार्ल्स बेबेज या डगलस एंगलबर्ट या साइमन कोल्टोन। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, आप सभी को मालूम है कि यहाँ पर जो हमारा हो जाता है कंप्यूटर के माउस का आविष्कार, ठीक है, नौ की कंप्यूटर का पूछ रहे, ध्यान से देखिएगा नहीं तो आप चार्ल्स बेबेज को मार देंगे। जो कंप्यूटर के माउस का जो आविष्कार किया था वो उनका क्या नाम था? तो उनका नाम था डगलस एंगलबर्ट। ये आपका सी ऑप्शन बिल्कुल कंप्यूटर के यहाँ पर माउस के आविष्कार जो किए थे डगलस एंगलबर्ट, जो कि ऑप्शन नंबर सी दिया गया बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मतलब कि कंप्यूटर के माउस का आविष्कार डगलस एंगलबर्ट ने किया था और माउस संगणकों में इस्तेमाल होने वाला एक इनपुट जो होता है ये उपकरण होता है, जो कि यह जो मॉनिटर पर दिखाई देता है, ये कर्सर को चलाकर पोर्टल के क्या कर जाता है, वांछित स्थान से एक दूसरे स्थान से ये लेके जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे। कह रहा है क्वेश्चन, कंप्यूटर खाली स्थान के बिना काम नहीं कर सकता, स्कैनर के बिना या इंटरनेट के बिना या माउस के बिना या सीपीयू के बिना। आप सभी को मालूम है, मैंने आपको अभी एक क्वेश्चन बताया कि कंप्यूटर का दिमाग कौन सा होता है, तो आपने सीपीयू बताया था। तो यदि दिमाग ही नहीं होगा तो कंप्यूटर कैसे चलेगा, मतलब कि यहाँ पर सीपीयू की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसी को हम कहते हैं कि सीपीयू के बिना ये कंप्यूटर हमारा नहीं चल पाएगा, मतलब कि कंप्यूटर के बिना काम नहीं कर सकते, किसके बिना, तो सीपीयू के बिना। तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है दोस्तों, इसको आप ध्यान रखिएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे। कह रहा है क्वेश्चन, कंप्यूटर की आ, किस पीढ़ी में प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक अर्थात मैकेनिकल भाषा का प्रयोग किया गया था? पहली या दूसरी या तीसरी या चौथी? तो दोस्तों देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कंप्यूटर के विकास क्रम की अब तक कुल पांच पीढ़ियां हुई है और पहली पीढ़ी में प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक मैकेनिकल भाषा का प्रयोग किया गया था और इनपुट के लिए इसमें जो पेंच कोड होता है और जो पेपर टेप होता है उसका उपयोग किया गया था और जो आउटपुट प्रिंटर के द्वारा प्रिंट का इसमें प्रयोग किया जाता है ज़्यादातर। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। ए ऑप्शन यहाँ पर हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। कह रहा है क्वेश्चन, दुनिया का पहला प्रोग्रामर किसे माना जाता है? एलन ट्यूरिंग या एडा लवलेस या टिम बर्नर्स-ली या स्टीव वोज़नियाक। तो दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो दिया गया एडा लवलेस, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया। मतलब कि दुनिया का पहला प्रोग्रामर अंग्रेज महिला आपका आ, जो थी, जो कि एक गणितज्ञ थी, और ये इनका नाम था एडा लवलेस और इन्हीं को ही माना जाता है। और जो चार्ल्स बबेज थे, इनके प्रारंभिक जो होता था, इनका प्रारंभिक में यांत्रिक कंप्यूटर पर इनके कार्यों से उन्हें एक उपाधि प्राप्त हुई थी। तो चार्ल्स बबेज को इसलिए यहाँ पर कंप्यूटर का यहाँ पर आविष्कारक माना जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन यहाँ पर हम सही मारेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वर्ष 1976 में विकसित सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा है? एक्रोन एटम या क्रे वन या पीसीडब्ल्यू या पीईटी, मतलब कौन सा इसमें आपको सही लग रहा है? तो देखिए दोस्तों वर्ष 1976 में विकसित सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर के वन है, ठीक है। लेकिन ये जो एक्रोन एटम और कोमोडोर, ठीक है, ये और एक आपका और है पीईटी, ये एक एम्पसेट पी सब पी सी डब्ल्यू जो होता है पर्सनल कंप्यूटर की श्रेणी में आते हैं, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। ये जो आपका एक्रोन एटम, पी सी डब्ल्यू और पी ई टी है, ये किस का श्रेणी में आते हैं? तो ये पर्सनल कंप्यूटर की श्रेणी में आते हैं, तो इनको ध्यान रखिएगा। बाकी जो क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर जो भी दिया गया है, ये बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? और यहाँ पर दिया गया ओ एस एक्स या विंडोज सेवन या डॉस या सी प्लस प्लस। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो सी प्लस प्लस दिया गया है, मतलब यहाँ पर जो ओ एक्स ओ एस एक्स दिया गया, विंडोज सेवन दिया गया और डॉस जो दिया गया है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। लेकिन सी प्लस पर जो है एक प्रोग्रामिंग भाषा होता है और ये जो सी भाषा का एक उन्नत रूप है। और जो यहाँ पर सी दिया गया है, इस भाषा का विकास कब हुआ था? तो डेनिस रिची ने बेल टेलीफोन प्रोग्राम शाला में वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में किया था, जिसका ये उद्देश्य था कि यूनिक्स संचालन तंत्र का निर्माण किया जाए। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, मतलब कि ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो ये आपका सी प्लस प्लस नहीं है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह पे। कह रहा है क्वेश्चन, कंप्यूटर नेटवर्क के संबंध में टीसीपी का विस्तार क्या है? मतलब कि ये जो टीसीपी है, ध्यान से पढ़ लीजिएगा, टीसीपी विस्तार मतलब कि इसका पूर्ण रूप, मतलब कि पूरा नाम क्या है टीसीपी का। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर ए दिया गया ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ये हमारा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है, और ये आपका सही हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। और ये क्या है? तो ये दोस्तों एक इंटरमीडिएट लेवल पर इंटरमीडिएट लेवल पर एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है जो कि इंटरनेट प्रोटोकॉल के बीच ही होता है, मतलब कि एक संचार सेवा प्रदान करता है ये। तो यहाँ पर इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे। कह रहा है क्वेश्चन कैप्चा, कैप्चा खाली स्थान यहाँ पर है एक कंप्यूटर प्रोग्राम, मतलब किस प्रकार का कंप्यूटर प्रोग्राम है। तो देखिए दोस्तों जो कैप्चा है, ठीक है, ये कैप्चा उपयोग मानव इनपुट में क्या किया जाता है, इसको मशीनों इनपुट को अलग करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट दिया है कि मानव इनपुट को मशीनी इनपुट से अलग करने के लिए कैप्चा का एक प्रोग्राम है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। बाकी दोस्तों आज के लिए इतना ही क्वेश्चन कवर किया गया था। यदि आपको क्वेश्चन पसंद आता है, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में कंफ्यूजन भी होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।